तो guys welcome back to my channel तो guys आज कर लोगों को tension की वज़ासे रात में नीन नहीं आपाती है जिस वज़ासे वो पूरी रात करवटे बदलते और उनके दिमाग में कुछ ना कुछ चलता रहता है ये problem stress की वज़ासे ज़ादा होती है तो guys आज हम बात करने वाले हैं इस Lona Zep MD 0.5MG टैबलेट के बारे में तो guys इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके uses, side effects, precautions, doses और इसके substitutes के बारे में तो guys अगर अब भी तक आपने मारा चैनल सबस्क्राइब नहीं क्या है तो please इस चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए तो guys चले शुरू करते हैं जैसे कि आपको चकर आ सकते हैं, आपको थकान मैसूस हो सकती है पानी की कमी हो सकती है, वोमेटिंग हो सकती है और कॉंस्टिपेशन जैसी प्रोबलम भी हो सकती है बात करते हैं इसके precautions के बारे में इस टैबलेट को कब यूज नहीं करना चाहिए जैसे कि अगर आपको drug allergy हो मतलब कि इस टैबलेट में दिये गए salt से allergy होना depression से related कोई भी problem हो, liver से related कोई भी problem हो heart से related कोई भी problem हो और Parkinson's की problem हो, अगर आपको इन में से कोई भी problem हो तो please इस टैबलेट को use ना करें तो आप इसके addicted भी हो सकते हैं तो better है, please आप इस टैबलेट को जरुत के वक्त ही use करें इस टैबलेट को use करने से पहले अपने डोक्टर से consult जरूर करें और बच्चों से इस टैबलेट को दूर रखें और guys मैं आपको बता दूँ जैसे कि आप याप रेड आउट कर पा रहे होंगे orally distigrated tablet है तो यह easily mouth में dissolve हो जाती है आप इसको बिना पानी के भी ले सकते हैं कोशिश करें इस टैबलेट को खाना खाने के बाद यूज करें और प्लीज इस टैबलेट को लेने से पहले पने डोक्टर से कंसल्ट जरूर करें अगर आपको इस टैबलेट से रेलेटेड अभी भी कोई बीट आउट है तो आप हमसे नीचे कमेंट बोक्स में पूछ सकते हैं तो गैस बस यह था इस Lona Zap MD 0.5MG टैबलेट के बारे में यह टैबलेट आपको किसी भी मैटिकल स्टोर पर बहुत आसानी से मिल जाएगी हमारा एक दूसरा भी चैनल यहोप आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी